कंगना रनौत इन दिनों अपनी फ़िल्म तेजस को लेकर खूब चर्चाओं में बनी हुई हैं। इस बीच उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है कि एक बार फिर से फ़िल्म सेलेब्स को लेकर एक नया बवाल छिड़ गया है। क्या है ये बयान, चलिए जानते हैं।
bollywood actress kanganaranaut अपनी दमदार एक्टिंग के साथ साथ अपने बेबाक अंदाज के लिए भी जानी जाती हैं। कंगना रनौत bollywood और सेलेब्स पर वार करने से कभी भी नहीं चूकती हैं और अक्सर उनके बयान चर्चा में रहते हैं। इस बीच एक बार फिर कंगना ने कुछ सेलेब्स पर निशाना साधा है। कंगना ने इस बार उन सितारों को आड़े हाथों लिया है जो जिम के बाहर अक्सर नजर आते हैं। दरअसल हाल ही में कंगना रनौत ने कहा कि वो क्यों हमेशा सबसे पहले जिम के बाहर नजर आते हैं, ना कि अपने किरदारों की तैयारी में। मुझे पता नहीं कि जिम में करते ही क्या हैं। मुझे कभी ऐसा कोई रोल नहीं मिला, यहाँ तक कि तेजस गिल भी नहीं, जहाँ कॉम्बैट ट्रेनिंग की जरूरत थी। मैंने कभी जिम वर्कआउट का सहारा नहीं लिया, ये एक अलग तरह की ट्रेनिंग थी। कंगना आगे कहती हैं कि ये बहुत अजीब है कि आखिर कैसे हर रोल के लिए एक्टर्स जिम के भरोसे ही रहते हैं। हमारे एक्टर्स और एक्ट्रेसेस काफी सेल्फ ऑब्सेस्ड हो गए हैं। वो अपना दिन आईना देखते हुए बिताते हैं और कहीं ना कहीं भूल जाते हैं कि वो मॉडल या फिर पॉप स्टार नहीं है। कई सेलेब्स पर वेस्टर्न कल्चर काफी भारी पड़ गया है और बतौर एक्टर उनकी नजर खो गई है। ऐसा लगता है कि वो अभिनेता होने के वास्तविक सार को नजरअंदाज करते हैं और शारीरिक दिखावे पर ज्यादा ध्यान देते हैं। कंगना रनौत आखिर में कहती हैं कि एक ऐसी सोच जहां महिलाओं से अपेक्षा की जाती है कि वो अपनी द्वारा निभाए जाने वाले किरदारों की बारीकियों की परवाह किए बिना टिप टॉप दिखें। बता दें कि कंगना रनौत जल्द ही फिल्म तेजस में नजर आएंगी। तेजस में कंगना रनौत एक एयरफोर्स पायलट के रोल में हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म के लिए कंगना ने स्पेशली चार महीने की ट्रेनिंग ली है। फिल्म 27 नवंबर को रिलीज होगी।